खम्मा गणिसा, आज मैं आपको kakadi masala बनाकर बताऊंगी। तो मैंने एक कटोरी में लिया है एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चौथाई चम्मच लिया है काला नमक और आधा चम्मच लिया है साधारण नमक और एक चम्मच लिया है भुना हुआ कूटा हुआ जीरा। इस मसाले को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमने इसमें अमचूर पाउडर या चाट मसाला नहीं डाला क्योंकि काकड़ी वैसे भी खट्टी होती है। तो मसालों को अच्छी तरह से आपस में मिला लें। तो ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया है। और ये है काकड़ी। ये राजस्थान में तो बरसात के दिनों में खेतों में लगती है, बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही बढ़िया इसका स्वाद होता है। वैसे ट्यूबवेल वगैरह पर तो शायद साल भर ही मिलती होगी, लेकिन ज़्यादातर गांव में बरसात के पानी से खेतों में ये काकड़ी होती है और इसका स्वाद ही अलग होता है, जो कि ट्यूबवेल वाली काकड़ी में नहीं होता है। तो हमारे यहाँ तो बस ये साल में एक बार ही होती है। तो इसे मैंने पतला पतला छिलका उतार दिया है, ज़्यादा मोटा छिलका नहीं उतारना, पतला पतला छिलका इसका पहले उतार दें। अब बीच में से हम इसको काट लेंगे ताकि अंदर से इसका बीज और गूदा निकाल लें। और देखिए कितनी बढ़िया मोटी मोटी काकड़ी है। तो ऐसी काकड़ी बहुत ही कम मिलती है, कभी-कभी अच्छी बरसात होती है तभी मिलती है। तो अब हम इसमें से ये बीज और गूदा चम्मच की सहायता से ऐसे खुरच कर निकाल देंगे। कई लोग हाथ से निकाल लेते हैं, लेकिन हाथों में बीज वगैरह का लगता है, तो आप चम्मच से इस तरह से करें तो बहुत ही आसानी से और एकदम अच्छी तरह से निकल जाएगा। तो ऐसे ही हम दूसरी काकड़ी का भी बीज और गूदा निकाल देंगे। और जितनी काकड़ी मोटी होती है उतनी टेस्टी होती है। और देसी खेतों की काकड़ियों की तो बात ही कुछ निराली है। तो अब हम काकड़ी को काट लेंगे। अब हम इसे लंबा लंबा काट लेंगे। वैसे तो कई लोग इस पर सिर्फ नमक लगाकर ही खाते हैं, लेकिन आप एक, एक बार ये मसाला लगाकर खाना, इसका स्वाद दुगना हो जाएगा। तो मैंने प्लेट में पूरी काकड़ी को काट के रख लिया। अब हम इस पर ये मसाला छिड़केंगे। वैसे तो खेतों में ना तो नमक लगाते ना मसाला लगाते हैं, हम लोग दे कहीं भी काकड़ी अच्छी दिखी तो उसे काट कर छील कर खा लेते हैं। लेकिन कई बार ऐसा मन भी होता है कि हम नमक लगा के खाएं या मसाला लगा कर खाएं, तो उसका स्वाद भी डबल हो जाता है। तो आप भी एक बार इस तरह से ऐसी देसी काकड़ी के ऊपर मसाला ये वाला लगा कर खाना, तो आप भी याद करेंगे कि कितना बड़ा मसाला बनाया है। तो आप अपने स्वाद अनुसार डालिए इसमें, जैसा आपको पसंद वे कम ज़्यादा मसाला लगाइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।